हेलो स्टुडेंट्स आज हम चैप्टर 3 क्लास 6 का चैप्टर 3 की एक्सरसाइज 3.5 करेंगे चैप्टर का नेम प्लेइंग बिद नंबर्स तो इसका कोशन नंबर हम 5 देखेंगे राइट दा इस्मॉलेस्ट फाइब डिजिट नंबर एंड एक्सप्रेस एट इन फॉर्म ओफ इट्स प्राइम फैक्टर कह रहे हैं कि राइट दा इस्मॉलेस्ट फाइब डिजिट नंबर पहले तो आप क्या करो कि फाइब इस्मॉलेस्ट फाइब डिजिट नंबर लिखो नमबर is equal to, क्या होता है, 1, 2, 3, 4, ठीक है, तो 5 डिजिट हो गई हमारी, तो यह हमारा 5 डिजिट नमबर है, अब कहरा है, and express it in the form of its prime factors, तो हमें इसे prime factor में हमें convert करना है, तो prime factor हम इसके निकालेंगे, तो लिखेंगे 1 के आगे 4, 0, अब यह किससे कट रहा है, पहले तो सबसे चोटी डिजिट हमारे prime factor कौन कौन से होते हैं, 2, 3, 5, 7, so on, so on, होते हैं, तो हम 2 से करेंगे, 2 से करेंगे, तो क्या आएगा, 2, 5, 10, 0, 0, 0, फिर हम करेंगे, फिर 2 से कट जाएगा, 2, 4, 2, 5, 10, 0, 0, अब यह किससे कटेगा, 2 से नहीं कटेगा, 2 से, 2, 1, 2, 2, 2, 4, 2, 5, 10, 0, फिर, 2 से कट जाएगा, 0 आ रहा है, 2 छंग 12, 2 दूनी, 2 छंग 12, 2 दूनी 4, 1 बचा, 2, 5, 10, राइट, अब यह किससे कटेगा, 2 से नहीं कटेगा, 3 से भी नहीं कटेगा, अब यह 5 से कटेगा, 5 एकम, 5 एकम 5, एक बचा, बारा हुए, 5 दूनी 10, 5 एकम 5, 5 दूनी 10, 2 बचा, पचम 25, अब 5 दूनी 10, पचम 25, फिर, पचम 25, पाचम 25, पाच एकम 5, तो, 1000 के, 1000 के हमारे प्राइम फेक्टर्स क्या क्या आ गए हमारे, 2 x 2, x 2, x 2, यह हमारे फेक्टर्स आ गए, तो हम इसको लिख देंगे, 4 बार 2 आया है, और 4 बार 5 आया है, यहकि 5 x 5, x 5, x 5, x 5, और इसको हम ट्री के रूप में कैसे दर्शाएंगे सबसे पहले हम लिखेंगे 10,000 और इसको हम कैसे लिखेंगे 4 4 को हम लिख देंगे और क्या हो जाएगा 2500 इस 4 की हम इससे multiply करेंगे तो यह आ जाएगा इसको हम box में रख लेते हैं अब इस 4 को हम तोड़ेंगे तो कैसे तोड़ेंगे दो दूनी 4 अब इस 25 25 को हम तोड़ेंगे तो कैसे तोड़ेंगे 25 25 और 100 25 की हम 100 से multiply करेंगे तो क्या आएगा अब इस 5 के हम करेंगे 25 के हम करेंगे तो क्या आएगा 5 x 5 अब 100 के क्या factor हो सकते हैं हमारे 20 और 5 20 पंजे 100 अब इस 20 के क्या होंगे 20 के होंगे हमारे 5 और 4 अब इस 4 को हम तोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा 2 और 2 तो इस तरीके से आप इसको solve कर सकते हैं फिर से देख लेंगे prime factors आ गए हमारे ये ऐसे करने ऐसे हमने करा prime factor निकाले prime factor हमने ये लिख दिये और इसको हमने ये दर्शावी दिया ट्री के रूप में 10,000, 25,400 फिर 4 को दो दुनी चार फिर 25,000 को तोड़ा हमने 25,000 बुड़ा 125,000 फिर 25 के हमने करे 25,000 फिर 100 के करे हमने 20,500 फिर 20 को हम क्या से कर सकते हैं 5 और 20 अब 5 तो खुद prime factor है तो prime factor में ही करना है तो 4 बचा 4 को हम क्या लख सकते हैं 2 x 2 तो यही हमारा इस question का answer है और next question के लिए हम लोग next video में मिलेंगे अगर वीडियो आपको पसंद आए तो please like कीजिएगा और channel को subscribe कीजिएगा